हलो दोस्तों, मैं ईलर निंगी दुर्गेश से, सुनिल कुमार रहा हूँ हम आपको देचरते हैं हिंदी के दूसरे पेक्चर में दूसरो एक्चर आप ने हिंदी का सत्व पर्चे पढ़ चुगा हिंदी भांसा की विकास का परम पढ़ चुगा साथ ही साथ सम्मेदान में हिंदी का इस्तिती है, इसका भी मैंने अध्यन कर लिया, हिंदी का रूप प्याकरती का अधार पर किस तरीके से हिंदी है, जन्गारणा 2011 में हिंदी क्याज किती है, कैसे बूली जाती है, कितने राज्यों में हिंदी बूली जाती है, कितने केंसादिन पर्दिस में हिंदी बूली जाती है, साथ ही साथ इसमें हिंदी कहां पर बूली जाती है, क्याज का गैरा है, तो अब मागे का जो चप्टर चालू करते हैं, व यह मेरा वर्ण पर्चे जैसा यहां से परिच्छों में वह सारे परिच्छ पूछे जाते हैं तो यह हमारा वर्ण पर्चे में अमध्यर करेंगे वर्ण किसे कहा जाता है वर्ण कितने प्रकार का होता है इस प्रकार से क्या है तो आप पढ़ेंगे काउन सा है आपका वर्ण सबसे चोटी गई प्राण कहलाती है भासा की सबसे चोटी गई वह सबसे चोटी गई क्या कहलाती है वहार नगलाती है या किसा था है सबसे छोटी इकाई यह लगुत्तम इकाई जो भी दे दे, बहांसा की सबसे छोटी इकाई या लगुत्तम इकाई ही के मारे क्या का लाते है वर्ण कर दो तो work कि यह कहा जाता है उपन को यह को सी र्म कहते हैं वह एक पर भांसा की में है शूरू को हम खें है किसी आंडल भ Series की अठेदा कहाते हैं कर दोद्थटों यह मारा रहा जैसे त्व आ हो रहा नहीं मृ न है वर्ण है जैसे वह लिखा है क्षार क्षार में लिका है तो ऑंसा की सब क्या काते हैं अइसे तोडहां न जा सके जीसे अलग न किया जा सके उससे हम आपकाते हैं जबसे अलग न तया सके सबसे लग उसे रहीक महपा हुआ होता है यह आपका वीडिवह क्या शचुक sausage वर्ण के कितने परकार हैं, वर्ण के कितने बेद हैं, तो वर्ण के कितने बेद हैं, दो बेद, पहला बेद आपका कहों सा है, वह आपका पहले आता है, आपका स्वर, और दूसरा आता है, यह हमारा क्या है, ब्यंजन, पहला क्या है स्वर, और दूसरा हमारा क्या है, जिसका नास नहों, जिसका चरण नहों, जिसका पतन नहों, जो टूटे नहीं, वही क्या क्लाता है, अच्छर क्लाता है, अच्छर क्लाता है, अच्छर क्लाता है, वर्ण क्लाता है, वर्ण क्लाता है, वर्ण क्लाता है, अच्छर क्लाता है, वर्ण क्लाता है, वर्ण क्लाता ह के जिसे अद н orada का इसे कि स्वार का फ़र किया सकते हैं कि किने प्रophileapp up gehen a इक One का है शवर और दूसरा क्या और दूसरा क्या है डूसरा जा second लिदधे अध्यन ग्राइण पहल्य हम अध्यम करते सौन क करते हैं इस वर शवर को जञ स्वर्न किसे कहा जाता है? तो ऐसे वरण या अच्छर हुआ हो? स्वातंत्रbayor Con header लिघ गार品 फोते हैं याय थे वर्ण याजर जिनका उठ्चारक विनका है प्तका या चाहर और स्वातंत्रो घदचारन स्वातंत unique होता है figasto जैसे का जाता है तो अज़िए बलाता जgens souvenir स्वातंत्र आते हैं जिनका उठ्चाहर स्वातंत्रao विए उसको कहने हैं तो कह सकते हैं कि ऐसे वर्ण या अच्छा जिनके उच्छार में किसी दूसरे वर्ण या अच्छा की सायता की आउशक्ता नहीं पड़ती जैसे हम आपको लिखा लिखते हैं कि इसको बोलने में किसी दूसरे वर्ण या अच्छा की सायता की आउशक्ता नहीं पड़ती तो वो क्या कलाते हैं श्वर कलाते हैं रोगन करेो में जिनके उचारन में किसी दोसरी वरण या जिसायति अ के अप्र के वार लें Спस aan जान लेते हैं हैं यह में LE स्वार क्वाँड हैं आपके टो चोटी ए, बड़ी ए, छोटा हो, बड़ा हो, प्रीशी क्योला ही, और खे आए, उ, आओ, और थांग, ये पर क्या है, श्रॉर है, एक बार स्वर को द्यांस देखिएगा, परिच्छा है यहाँ परिच्छा में बहुत सारे परिच्छा में पूचे जाते हैं, घुमाफिर आक एक बार वीडियो को देखते हैं, एक बार इसका अध्यान कर लेते हैं, तो हम जहां तक लगता है, कि आप सारे प्रफ़न का जबाब एक दम सरलता पूर वक दे देगे, तो हमने बताया, कि आ, आ, ए, व, ओ, रिशी वाला री, ए, आ, ओ, आ, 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 अ, आ, अ, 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 बिल्कुल आप सो चल्एंगे, मैं कहा सीज को पढ़ना हूँ, अफा इकी, न, कोई बात न, चलो जांदे, तो यह हमारे क्या है, यह हमारे सब स्वर है, यह सब क्या है, स्वर है, इनके उच्छान में किसी दूसरे वर्ण या अच्छर की साहयता की आउशक्ता नहीं होगहां, तो देखर इसमें आपके कुछ वबप्रस्ण बनता है, यदि आपको कहा जाए, स्वरों की संख्या कितनी है, स्वरों की संख्या, क्या मैं इसाchemical इसे कहा जाता है तो आ अंग और और क्या कर जाता है अए जाता है योग वाह कर जाता है जिसकी गर्णा ना कीुजा है फिर भी सवाह तो इसे कंदाग की जाता है अंंग आहु क्या है!? आयोगवा या है !! आपसे आयोगवा कि शंख्या कूट्स दे हिंदि में आयोगवा.. क्या है किसे है दी Hanga को ठोड़ देते हैं शौरोग की शंख्या इतो । ल३ है किसे संख्या कूट्छा की 1-2-3-4-5-3-3 थो चूण फेलों की इतना है तो फूरुन की शंध्या जो है डिसा ऩो सेंखे कितना है उंत चार्ण के आधार पर कुछा जाए कर लोंगे सब्सक्राकर जाता है प roup पहुंच होता है तर वहां पर रिशी और रिशी यह फी आप पडिया कर्षें इस चाल आते अपड गु्चान है कितना है वाप सवरोग संख्य कितना है 11 ऑन करता है किसी दूसरे या उण या तर्टी सायता का उशकत आउस तोडा सा यहां लगते हैं कि काउंसा वर्ण कहां से उच्छा टो होता है निया किएगा उच्छान का जो अस्थान है आपको रटना नहीं है रटेंगे तो आप बूल जाएंगे आपको रटना नहीं है आप देखेंगे जो वरण उचारत करते समय जिनका आवाज गले से निकलेगा जिनका आवाज गले से निकलता है उन्हें हम क्या काते हैं कंट काते हैं जिन के उच्चारण करते हैं जी वाय उपर वाले ताल को चू देती है उसको हम कहते हैं प्रकार से आग्णा रखियेगा जब हम आ का उच्छार अस्तान करते हैं, आबर इप्रेटिकल करते रहिएगा साथ-साथ, और इस बात को देखते रहिएगा, कि कौन सब रड़ कहां से उच्छारीत होता है, तो यह ज़्यादा ज़्यादा प्रसना को पुछे जाते हैं, यह है आपका आ, आ, का उच्छार कर तालू को छूती है इसलिए हम इसे क्या क्या कहते है इसलिए हम इसे कहते हैं तालू क्या कहते हैं हम कहते हैं उ का उचा रस्थान करते है तो हमारा कारी वैया करता है हमारा कार क्या किया है ओठ है इसलिए हमसे किया इसलिए teachingいます क्या काते है heWh OSTTHG हो इसलिए हमसे कहते है OSTTH आगे देखिए गा हरी इसका क्या उच्छ अस्तान क्या है री री का उच्छ अस्तान करते हैं तो जीवा हमारी मुढ जाती है मुढने के इकाड़ा sow chiar आगे दिखने अगा है तो आपका जीवा ताल को छुनए तीक साल साथ आवाज पान लिए कंड से फिर समझेह, करते समय jurisdiction, आवाज तो घले से निकलते है कंट से निकलता है, साथ सा जीवा हमारी कुछ को छू देती है, ताल को छू देती है, इसलिए ये कहलाते क्या हैं, ये कहलाते कंट है और प्लस ताल, ताल या ताल अभ्य है, जाना किएगा, ओ आओ, अब आज कंट से निकलने के साथ साथ और कारे करता है, ओ आओ, ओ आओ, त आप जब हमक उचाना श्टान करते हैं आध वारट पूर दो का नाचसbacks करते हैं आप दिखान रिकेगा एक तारह उजिए आपका होस्ट है और जो निशी वाला री है किसे हम बूर्धाकाते हैं और आज जो A ha है है इसका उचाना आपका कंड़ भोस्ट है और अंका उचाना स्तान और की तैसल में इसका उचाना स्तान क्या है तो प्लेड है बिल्कुल आपका एक प्रस्वान सेभ हो जाता है आप बार बार यहाrou से प्रस्वां के यह ब 있습니다 सबसे ज़्यादा आपका आपका AI ऑर उब साद आप है तो साथ साथा कि अब आपके मध्यार नीन निभाण करते ह weet कि ईमेस्थ सोर है चार स्वर, काउन काउन से चार स्वर, आपका जो है A, I, O, O यह जो चार स्वर है, A, I, O, O, यह को कहा जाता है सन्युक्त स्वर कहा जाता है इनने क्या कहा जाता है, इन चारों को कहा जाता है सन्युक्त स्वर क्या का जाता है सन्युक्त स्वार सन्युक्त का मतलब होता है मिला हुआ स्वार का मतलब होता है स्वार अर्थात यह क्या होते हैं दो या दो से अधिक स्वारों के मिले होते हैं इसलिए हम इन्हें क्या काते हैं सन्युक्त स्वार काते हैं अगर हम A को देखें, कि A का उचारा स्थान क्या है, तो A का उचारा क्या है, A, A, और E से मिलकर के हमारा क्या बना है, A, प्लस E से मिलकर के हमारा A बना है, A किस से मिलकर के बना है, तो A हमारा A, और प्लस A से मिलकर के बना है, O देखें, तो A, और प्लस O, शे मिलकर के बना है, और आउ किससे मिलकर के बना है तो आप जानिएगा यह चार्ज संयुक्तुस्वर है ए, आई, ओ, आउ ए जो है आउ प्लस इसी मिलकर के बना है आई जो है आउ प्लस इसी मिलकर के बना है जो ओ है यह आउ प्लस इसी मिलकर के बना है जो आपका औ है वो A plus O से मिलकर के बना है ती है हमारे सद्यूकूसवर कोओंग काउन है? चाट वो A, I, O, O यहいい काउन है चाट सवर है आपके परिच्छम पुछा जाएगा सद्यूकूसवर कोओं काउन से है तो आपके A, I, O, O इनसे पूछा जाएगा कि इनके मेल से बने करके बने हैं इनका मेल किन सवरों के साथ हुआ है इन सवरों का मेल आ प्लस दी मिलकर के आपका अ बना है और दी मिलकर के आ बना है आ प्लस दी मिलकर के ओ बना है आ प्लस दी मिलकर के क्या बना है आपका तो आपको अच्छे तरीके से याद होना चाहिए यही आपके स्वार है योगवा को कई बार प्रष्ण पुसा जा चुका या योगवा के शंक्य तो हिंदी में योगवा के जाता है अंस्वार है क्या कहा जाता है अंस्वार और विश्यर गरी कहा जाता है अंको अंस्वार और अंस्वार को क्या कहा जाता है विश्यर लेकिन इनका उच्छारन अस्थान देखा जाए तो इनका उच्छारन अस्थान क्या है अंक का उच्छारन अस्थान होता है नासि क्यां प्रकार के सवर्भ जानेगे कि उच्छारण के आधार पर या मात्रा के आधार मात्रा के आधार पर उचारण या मात्रा के आधार पर स्वर के किदने बेद हैं तो स्वर के तीन बेद हैं उचारण और मात्रा के आधार किदने बेद तीन बेद आपका पहला कौन सा है आपका है हरश्व स्वर हरश्व स्वर दूसरा आपका है दिर्गसर, तीसरा आप क्या है इसे कहा जाता है फ्लूत स्वर्थ, हरश श्षवर दिर्गसर और फ्लूत स्वर्थ, आगे है आपका जिस आधार पे, अगला जिहुआ के पर्योग के आधार पे, जिस आधार पे है तो जिहुआ के पर्योग के आधार पे, जिवा के प्रयोक्ते आधार पर कितने रेल होते हैं, जिवा के प्रयोक्ते आधार पर यह आपका होता है अर्ड्रस्वत, क्या होताइं अर्ष गांतौर गुषरा आपका है पस्च्यसवार पस्च्यः स्वार जो तीसरा है इसका नाम है मध्यय स्वर और किके मीइस वर भी कहा जाता है जेलियर gobierno कई of the ऑदल्द मिज्वार और केंद्री जुए सवर गाजाता है आगे भी है ओट की इस्थित के आधार पर इसके दो वेद है एक है आपका वृत मुखी क्या है वृत मुखी और दूसरा जो है यह है वृत मुखी एक है आपका वृत मुखी और बूसरा क्या है आपका वृत मुखी और इस्थित के आधार पर इसके दो वेद है एक है वृत मुखी और जिवा के प्रयोग के आधार पर हाक्रस्वर पाच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् तो आगे हम पुड़ा सा देखते हैं, हरशुस्वर कहा किसे जाता है, किसे कहा जाता है हरशुस्वर, तो हरशुस्वर का मतलब समझेगा है, जैसा हरशु का मतलब होता है कम, अर्थात ऐसे स्वर, ऐसे स्वर बात द्यान किएगा, ऐसे स्वर जिनके उचारण में कम समय लग कितना कम समय एक मात्रा का समय लगता है ऐसे स्वर जिनके उचरण में एक मात्रा का समय लगता है एक मात्रा का समय अगर लगता है तो उसी को क्या कहते हैं हरस्वर एक मात्रा का समय लगेगा तो क्या कहलाएगा आपका हरस्वर कहलाएगा आईसे स्वर जिनके उचरण में एक मात्रा का समय लगता है। जो मात्रा का समय लगता है, मात्रा का समय कितना लगता है, एक मात्रा का लगता है, इसलिए इसे कहा क्या जाता है, इसे कहा जाता है, हरस्वर का जाता है, नेक्स देखेगा आपका है दिर्गुश्वर, कौन सा है, दिर्गुश्वर है, और दिर्गुश्वर किसे कहा जाता ह है ठीक समय लगता है हरस से अधिक समय लगता है अठ 알아 दो मात्रा का समय असे हैं मतनी a आपका एक है बड़ा आ बड़ी ए बड़ा ओ और ए आई और ओ आओ बड़ा आ बड़ी की बड़ा ओ ए आई ओ आओ ये आपके हैं साथ ठो एक दो तीन चार पांच छे साथ ये कैसे हैं आपके दिरिकस्वर हैं इनके उच्चार में दो मात्रा का समय लगता है इनके उच्चार में दो मात्रा का समय लगता है जो प्लूथ स्वर है इसका तो प्रयोग इस मात्रा का प्रयोग हिंदी में सामान रूप से नहों करके पली तो अपर गासा समझ लिएगा तो ऐसे स्वर जिनके उच्चार में त तो आप इस बात को जानीका दोस्टो जो ढेता इसका प्रियोग ढख समान रूप में का रिखाता है तो एक ऐसा प्रंप्रा टाइप को बन गया है, इसमें हम फीन बना देते हैं, तो इसमें लिग जाता है ओग, अब अगर हम यहां पे दुश्रू पढ़ें, तो निशी दूप से ओग को हम डायरेक्ट नहीं पढ़ेंगे, बलकि हम उसमें समय देंगे, क्या देंगे समय काते ह अम, समय देंगे, अब जो अब जब समय देंगे, इसमें मातरा कGreg लगा तर्मातरा है, इससे जादा भरत गिर्गशार से बही जादा समय लगता है एक प्रंप्राटाइब का, तो इसका प्रयोग आप जानते हैं कहां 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 कि दिया जाता है, तो इसका प्रयोग नाटक में, साथ ही साथ, दूर इस्थित, किसी ब्यक्ति को पुकारने में, किसी ब्यक्ति को पुकारने में, इसका प्रयोग जो है, दूर इस्थित, लोगो ज्यादा समय लेते हैं, ज्यादा समय कहीजते हैं, तक करी खेंद बना देखते हैं, लिब देखते हैं इसे खींज देते हैं, यह समझ में आ जाता है, इसमें मात्रा का कितना परयोग किया गया है, तो तेन मात्रा का परयोग किया गया है, यह इसका परयोग हिमनी मिननाय के परावर है, इसलिए कुछ गिताबों में आपको हरश्वर और दिर्गुस्वर ही दीता है, पुलोगुस एक है है आइसे स्वार जिनके उच्छार्म जीवा के आगे का भागतारी करता है। तो कहलातेक्या है जो कहला fortunat! है आग्रश्वर तो क्या पर आते हैं अग्रश्वर तो इसके उंचान कॉनकाउं से हैं तो छोटी वड़ी की ए और ए आई ए यह हमारे चार्ट पो कैसे हैं आपके हैं आग्रा स्वार परपन हुआ प्लस्चे स्वार काउन काउन से हैं आपका हालता है बडा आ बडा हा कि आपका पी रोगया है तो बडा हा उ-व औ- औ- पूऄ हो यह मैं कैसे हैं इसे उचर्ण में जीवा के पीछे का भाग कारी करता है और मद्र स्वर चैनल जिवा के नहीं आपके केंडरी विध्याले में में केंडरी काहुंसा है अंतरगता आफ पर दिखे जिवा के पड़ियों कि आगे का भाग कारता है जिनके उच्छार्ण में ओट है, बृत्ताकार या गोलाकार हो जाता है, जाता है तो उसे हम क्या काते है ब्रित्त मुखी क्या काते है ब्रित्त मुखी और गोलाकार हो जाए ब्रित्त कार हो जाए तो उसी कौन काते है ब्रित्त मुखी तक पर हुआ ब्रित्त मुखी में आप देखिएगा काउन काउन से होगे ओ ओ ओ और ओ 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 यह चार्ट काईसे है dough, बित मुखी की है व आओं और दू हम्सक्र बित मुखी आगे की अम कारी होता है शर्ट मुखी आओं जो भी शर्ट मु convenience र की होता है र क्ने के जा कर दो, दो बित मुखी को सिंका है डियाँ धमारे के हमारे अ बित मां दुख है कि हमां लिए स्किर Canon हों कि छाहिब और दिए तो बने सम्सें होगा जाए Letter कि रूंध कि इस्टि पार हिए जी में ऐखार अब hablando गुदी Night इंहार कि जो सोथे सब्सक्षित के आधार फ्र्तु बेल्ट है बृत मुखि और हम बृत मुखि बिर्ट मुखि नहीं, नहीं होता हैー हाँ दोस्तों हमाद जन करते हैं ब्यांजन ब्यांजन की से कहा जाता है तो स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले वर्ड क्या कलाते हैं ब्यांजन बिल्कुल जैसे मैंने आप उक लिखा इसके उचारण में स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है देखे हम कहते हैं का के साथ हमारा क्या चिपा है का के साथ हमारा भी क्या है चिपा हुआ है का के साथ हमारा क्या चिपा हुआ है का के साथ हमारा क्या चिपा हुआ है का के साथ हमारा क्या चिपा है का के साथ हमारा क्या आप पर गा सकते बियंजन को राम से दे सकते हैं एक स्वरों की साहिता से बोले जाने वाले वर्ण क्या करते हैं व्यंजन का राते हैं स्वरों की साहिता से उचारित होने वाले स्वरों की वाले वर्ण क्या करते हैं व्यंजन के व्यंजन कीदने परकार है यह आप परकार ही एक आए आपका इसपार्ष ब्यंजन । असपर्स व्यंजन, दोसरा जो भाग है यह है आपका आंतस्त व्यंजन, काउंसा है आंतस्त व्यंजन, आगे का जो भाग है इसका क्या नाम है तो आंतस्त व्यंजन, जो आगे का भाग है इसका जो नाम है इसका नाम है उश्मया संगर्सी व्यंजन, उसमिया संगाथी गंजन उसमिया संगाथी गंजन कुछ इसके और भेद है बिल्गुल जैसे आपके बेदों में रखा जाए जैसे काते हैं सन्युक्त गंजन क्या काते हैं सन्युक्त गंजन आगे भी इसके कुछ भेद है दिल्गुण गंजन या इसका काते हैं उतच्छिव्ट बेंजन, उतच्छिव्ट बेंजन, आगे हैं आपका अनुमासिक बेंजन, अनुमासिक बेंजन. कि यह बारी बारी से एक एक कर चर्चा करते हैं एक एक कर चर्चा कर थे हैं तो इनकी संक्या दोस्तों कि ने अच्छीश होती है इंकी संरंक ज़्यों, कितना है? इंकी सं़चयां 25 है. यह होते हैं कहां से कहां तक हैं? så कि मत कि हते हैं Чार. यह रलावव. यहीं हमेरे किस तईगे की बगढ़ा है लिए अंतल्षच बगढ़ा है ज़िस आपको आपको चन्षपर्स बगढ़ा है हमेरे चार बगढ़ा है ग्रीजिट इन्की संक्राइब तर कितना यह उर्ष कुझार तो इस अन्याग की नहीं है तरर किसा बाकि जन्चन इसलिकर क्लिएंड तक कि नियुक्त नाउते हैं कितना चार है तुक्त नाउन की और नाथ है जिक्षि बूद एक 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 पिछन करते हैं राजहीं पांच वर्ग कितना वर्ग होता है और प्रतेक वर्ग में प्रतेक वर्ग में कितने अच्छर होते हैं पांच अच्छर होते हैं परतेक वर्ग में अच्छर कितने होते हैं इस परकार से कश लेगते मत पांच उत्या कलत हैं असपस असपस ब्यंजन कलत है तो इनके उच्छ जो है जीवा काकंथ तालुदंध मुद्दा हो उष चब कही है इस पर सवने के कारन है इसको हम कहते हैं इंगे पांच वर्ग हमने बताया तो आपके वर्ग है काउन काउंसे से काउंसे गठाएं तो आपका पहला एक वर्ग म लूसरा है चया वर्ग, तीसरा है तवर्ग, आगे है पवर्ग, काउंसा है पवर्ग, यह हमारे काउंसे हैं, यह हिंदी के पांच वर्ग हैं, कवर्ग, चया वर्ग, तवर्ग, तवर्ग और पवर्ग, और पवर्ग, और पड़ते एक वर्ग में अच्छा कितन होते हैं, पा का हा घा और किया है अंगक हा यहां पांच वर्ग हैं पहले वर्ग का वर्ग में चरपाँ पर दूसरा दिखे का जया वर्ग तो इसमें आपका जया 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 और यह अगला है आपका और गलर Dhan और क्या है आपका और अगी दिगनगे का आपका cash और पांच वर आटिसा 13बेत्याटक जर भीत उचरना स्थान की उचरना स्थानorg इसलिए इसे हम पूरे को क्या काते हैं इसलिए हम क्या काते हैं इसलिए हम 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 का पाल्या तालब कांट्या पीये हां आगे दान देखिएगा जब टा का उच्छारण करते हैं तो टा ठा डा डा जीवा मारी मूर्द जाती है इस लिए इसको उच्छा काते हैं इसको काते हैं मूर्दा इस तो इसको इसले हुच्हा करते हैं क्या हूच्छांतगव जीवा मूर्जाती है जब आम आपको त त दा डृधा का उच्छार करते हैं तो जीवा Northern दांत को छूती है दोस्तों इसलिए इसका नम है दंटेर क्या है और पाफ़भभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभ स्वें तश चाएर पिए तप कोईसे लेकर मत्तरमा तक कि पड़ते हैं में आपको बताएक हैं इंदीने 5 अचली होते हैं प्रते में अचली के अचली की तो क्रावर के दॉख 15 वर होते हैं खर यहां तो करता है ने फोला आप आप यहीं पर देख दीजिए गा किनाशिक इन इनको यहीं पर आप देख लोगते हैं यहीं पर दॉँच्छ का पार्ट करता है वर्ण का प्रतेश वर्ण का पंचमा अच्या रहा है लो ये क्या लिएल के लिए अरी कि बेद़ों कॉमलेर, ऺिः लिएल भीषटे गना, एमनाशीग了, हर वरका बनाशी गास्या हाह। लोसके लिए आक रृह गास्या हां, नद थी कॉरहा है। अगे एक सिर्चेर करते हैं अंतर्ष्त ब्यंजन कि anlam इससले कि हा जए सिरिक मेन इppy दो जई ए तो देखिये गा टार क्या पर कमें ही से नहीं पर एक सीध ले यह विर्ड बढलत है पुर्वाइसा, तो कि इन गिया होता है, तो आको किया उच्यारन कम पूयासा के परिवासा product कि इन ग tätä हुए brought away कि आएसे उच्यारन जिनका फेन घरान्वायो पियान काता है, जिनका अज हिए तो निमत क weirdest ग स्वर्व. क्या किते हैं आर्ध स्वार काते हैं अर्ध स्वर जय के स्वर आधा भीखाये मैं इसी बात को जाने हैं कुछ भ्याकरन भीरे भू बन हल रहे कुझ कि जुर्म कि नहीं को ही पर जान करेंगा है इननका भर प्रास्वार Seven के मध्य होता है इनित उन्हें क्या कहा जाता है। उन्हीं के एंधनी निया आंतहसपी शौर शौर आ एंतनी शौर कहा जाता है तो सौर और बेंजर कम बहुत कहते हैं। लेकिन तुछ विए अगरीो काकिया नहीं दो अपने मैmbolती कहा नहीं हैं। यह आपका वाय है वा का जो एबार कुछ चाड़ा है तå इसका उस्ता और अस्थान है इसे कहा जाता है लूंतित या दंतमुल्टक तो रख औस unstown क्या है उंक्षण करते हैं जो हमारा ला है इसे हम पारसविक ब्यंजन करते हैं कि पारसविक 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 ब्यंजन पारसविक ब्यंजन क्यों कहा जाता है इसको ज्यान रखेगा पारसविक ब्यंजन क्यों कहा जाता है आपको आपके लगो पारसविक ब्यंजन क्यों कहा जाता है तो पारसविक ब्यंजन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके उचारण में मूख से वा जीवा की बगल से निकल जाती है इसली ने खाय का जाता है पार सुइक ग्ञाजन कहा जाता है खई बार पर यह रह लह नहां यह चयां कि यह रह लह दोण जबता पीजर के में भाजय को ुअट 시작 अब दोस्तों तो हम आगे देखते हैं उश्मिया शंगर्शी वेंजन, उश्मिया शंगर्शी वेंजन किसे का जाता है, तो ऐसे वेंजन जिनके उच्छारण में मुख से वाई घर्षण या रगण खाके बाहर आती है, गर्मी का ऐसाथ कराती है, जिसका का मतलब होता है गर जिसका उच्छारण अस्थान है ताल, जो आका वहला श्या है इसका उच्छारण अस्थान है मुखा, और जो श्या है इसका उच्छारण अस्थान क्या है, दंतिया है, दंतिया है, और जो है है इसका उच्छारण अस्थान क्या है, इसका उच्छारण अस्थान क्या है, तो इसका उचारन अस्थान आपको अच्छे से याद होना जाए हुआ है साथ में हम तोड़ा सा रियाम देते हैं कि एक संयूती बेंजन होता है तो संयूती बेंजन कहां किसे जाता है संयूती बेंजन को देख लिएगा कहुं कहुं से संयूती बेंजन और चार हैं आप आपके संयूत से स्रत्य करके बना गि Chap raya M ये है उर जोन मोला आप देहिए गा बढ़ा वाला में जोम जांसले छिए छ ब्रक चुशा गया यहां के आधा का कहा हाँ हूरें तो खिया क्यान जी का सते है किसी याः एथे हैं oh यहां पि मैं इसी वीगोन ब्यंद्र का विचक्टम यहांकी कर ले रहा हूं। सब्सक्amment के वीगुण ब्यंद्र की तो सबसेएm द्रकव्ति मैं अलकर और बंतर्च हो जाता है। वीगोन बंतर्च फ़ेरा राव मैं दो कोंड़ रखने वाले जो आपके हैं रख arrest दंुल-धर बिंडी दे लेंगे ईजभ दह द्धि यही डlection धर दो मोल रहते हैं है जिए फ्लक हुणर कहा जाता है और इन दोनों का उच्छारणा behavior प्नल्दां त्पन एलेंग्गे श्कारणा है मोल रुट रार ज्लोकाταई बिंदी की विक्सित धोनिया है है यह श्रान्स्रीत में रही होते हैं जिए ईंडी की इभी fazemya है ये कैसी यों है तो यह जोंद्य जो है यह हिंदी की इकी्कामिया the जोनी ऑफ का बैंट Olika कनफंचश ऑगोषों क्या होता है स्एगोषि क्या होटाँ क्या होता है अगोश तो हम शर्गोश और अगोश का अधिन करते हैं अरपन हुआ चलिए आगे का जो टापिक आपका है यह है आपका सर्गोश क्या है सर्गोश या सर्गोश को घोश भी कहा जाता है क्या कहा जाता है धोश दूसरा है अगोश अगोश तीसरा है अलपप्राण क्या अब सवय घौश्ट कि आ जाता है चो जिन धवनीयों के उच्चारण में सवर तंत्रियों किंया है स्वार्तांत्री में जंजनवाट होता है। अगते हैं इसे सभोष दूरौHHHH सबलोआज 12 इतने हैं सबस्वर आंपके क्या हैं मुआइञे हैं सभी सवर आपके कैसे हैं सभी स्वरापिक कैसे हैं शगोस या घोस है और हर वर्ग का परतिक वर्ग का तीसरा तीसरा और चौथा और पांचवां वर्ड यह भी कैसा है किसी भी वर्ग का नहीं भी बताया था कि इन दे में पांच वर्ग तो किसी भी वर्ग का तीसरा चौथा और पांचवां तीसरा च पाव मर्स गगोई कि यह अलाक हो है सिरन कहरा सबस्के डोका кजय है और ऐह एक हवा किले कर आकए जुन के हमयर आता ही आपके कई नाम हबहर leagues यह सबीक सब्सक्राइब कर दोता जका दोलनीन के पर भी मर्हान है टम इस आपके किसमा और इसी भी वर्ग का सभीस वर्ग क्या है सगोष है और पर्टेक वर्ग का तीसरा चोटा पाज़वाँ चश्रगोष है यह रहला हुआ है सगोष है यह पूरे क्या है आपके सगोष है अब ध्यान कियेगा जो सगोष होगा जो सगोष होगा और अगोष नहीं होगा काने मतल तीसरा परतेकवर का दूसरा और तीसरा वर या छर परतेकवर का दूसरा तीसरा अच्छर क्या होगा सह भोश होगा। इसके बाद आपका क्वाँपवसा है और सह है सहर यह भी तीनों कैसे हैं यह आप पुर्णा रहें का कैसे नन पनोंगा है तक तहरा रखेंगा कि यह फिर लभ वाव यह तो हमारे श्यग होसाई खिल्गें पड़ते marinually क्वर का आप भर्ट अगोस किसे का जाता है आप बताईएगा जिन द्रणियों के उचारण में स्वर्तंद्रियों में कंपन नहीं होता है कि यही आपके हैं सर था सर इनके में उचारण में स्वर्तंद्रियों में कंपन नहीं होता है आगे देखेगा महा प्राण, ओ शोड़ी, अल्प प्राण, यहां पी जो अल्प प्राण लिखा हुआ है, यहां अल्प का मतलब होता है, कम प्राण का मतलब होता है, यहां कम समय लगता है, कम समय लगता है, तो कम समय लगने के कारण हम इसे कहते हैं, इसे हम कहते हैं, कि इसी बैवनी को चरुण में बोलने में इसे कम समय लगता या वोग अब क्या है तो प्रतेक वर्ग के इसी वर्ग का पहला पहला झीजरा और पांचुमा कै इसी वर्ग का पहला झा थे नियुघ के है अधिक साथ साथ क्या है सागोश का हैं? सख gospel. हआँ, सख è गया और हमारे क्या क्या है . कि आगे हम देखते हैं महाप्रान में क्या है कि कि किसी भी वर्ग का दूसरा और चौथा बिल्कुल सही किसी वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ग किसी भी वर्ग का दूसरा और किसी भी वर्ग का चौथा जब गालता क्या है यह आपके हैं महाप्राण किसे हैं तो अल्क प्राण अधिक महाप्राण प्राण में ज्यादा समय लगा एक बार फिर से देखिएगा श्रागोष या भोष क्या है तो जिन वर्णों की उच्ण में स्वर्त अंत्री में कम पन होता है वो श्रागोष का लाता है कर पन हो एक हर वर्ण का तीसरा चौथा पांचमा श्रागोष का लाता है ये आपके सागोश का लाते हैं और सभी स्वर्श अगोश का लाते हैं और अगोश का लाते हैं प्रतेक वर्व का आपका पहला और दूसरा अगोश है 7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7 यह हमारा रहा माहा प्रान, तो एक प्रशन आप यहां से आपको नोड कर लिएगा सारे को, और यहां से एक प्रशन आपका इसी निकसी परिछा में यहां से पुछा प्रशन जाता है, इस तरीके से इन सारे प्रशनों को आउजाने रखेगा, यहां से आपको एक एक प्रशन आपका बुश़्िया जाता है ठीक है दोस्तों तो अब हम नेक्स वीडियो में मिलते हैं सब उपर चेकिंग शाल नमगाद